Devendra academy में आपका स्वागत है। तो जैसा कि कल आपने वीडियो देखा होगा, कल के वीडियो में मैंने दो आपको हार्डवेयर डिवाइसेस के बारे में बताया था, जिसमें मैंने कीबोर्ड और माउस की चर्चा की थी और जितने भी कीबोर्ड के फंक्शंस हैं और कीबोर्ड की जितनी भी information है कीबोर्ड से रिलेटेड और माउस से रिलेटेड, ठीक है, तो वो सारी information मैंने कल की वीडियो में आपको प्रोवाइड कराई थी। आज का जो वीडियो है इसमें हम नेक्स्ट जो हमारा डिवाइस है, नेक्स्ट जो हमारी computer हार्डवेयर डिवाइस है, ठीक है, तो उसको बताने वाले हैं। वो नेक्स्ट जो हमारी डिवाइस का नाम है वो है हमारी मॉनिटर, ठीक है। मॉनिटर की बात करेंगे आज की वीडियो में, तो आप इसको अच्छे से देख लें, इस वीडियो को आपको लाइटली नहीं लेना है। जितने भी मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ आपको डेली एक वीडियो प्रोवाइड कराया जा रहा है, आप डेली का डेली वीडियो देखते जाइए ताकि आपको जो computer की जो बेसिक जानकारी है, बेसिक नॉलेज है, पूरा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाए, ताकि जब आप कोई भी computer से रिलेटेड कोई भी वर्क करेंगे computer पर या कहीं अदर आप कोर्स करते हैं अगर computer से रिलेटेड, तो आपको अगर ये जानकारी होगी तो आपको दिक्कत नहीं जाएगी, आप आसानी से उस चीज़ को गेन कर पाएंगे और अच्छे से हर एक कॉन्सेप्ट को समझ पाएंगे। क्योंकि जो मैं आपको ये बता रहा हूँ ये फंडामेंटल है, computer फंडामेंटल, ठीक है। तो ये फंडामेंटल बेसिक होता है computer का और सभी के लिए इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि आज के टाइम में बिना computer के कुछ नहीं हो रहा, हर चीज़ computer से हो रही है, ठीक है। तो computer के बारे में हमें कुछ बेसिक जानकारी होनी चाहिए, उसी के पर्पस से मैं आपको एक डेली एक वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूँ। कोशिश कर रहा हूँ कि अच्छे से अच्छे आपको वीडियो प्रोवाइड कराऊं और पूरी जानकारी दे सकूं, ठीक है। तो मैंने जो इसके पहले जो वीडियो अपलोड किए हैं उसमें मैंने बताया था आपको कि सभी जितने भी computer सॉफ्टवेयर हैं और हार्डवेयर हैं, ठीक है, तो अब ये हार्डवेयर डिवाइस है इसके बाद चल रही है, इसके बाद सॉफ्टवेयर पर चर्चा करेंगे। तो इसके पहले चार लेक्चर हो चुके हैं, पांचवा लेक्चर है आज, और उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपने पुराने वीडियो नहीं देखे तो पहले वो देख लें, क्योंकि अगर आप सीरीज वाइज देखेंगे तो आपको जल्दी जल्दी समझ में आएगा और ज़्यादा से ज़्यादा आप चीज़ों को समझ पाएंगे, ठीक है। तो आप क्या करिए, आप पहले वो वीडियो देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में मैंने प्लेलिस्ट की लिंक दे दी है, तो आप पुरानी वीडियो देख लें, उसके बाद ही ये वीडियो देखें, ठीक है। तो सबसे पहली बात आज आपको मैं बता दूं, सबसे पहले सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, ठीक है। तो सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन की हम बात करते हैं, उसके बाद हम मॉनिटर पर चलेंगे, ठीक है। तो सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन जो होता है, एक देखिए हार्डवेयर कोई डिवाइस नहीं है, एक सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन का मतलब होता है computer के बारे में या सिस्टम के बारे में जानकारी, ठीक है। कॉन्फ़िगरेशन का मतलब होता है कि इसकी पर, पर्सनल information सिस्टम की, ठीक है, उसको हम कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं। तो अगर हम बात करें एक अच्छे सिस्टम की, अगर हम बात करें एक अच्छे सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन की या अच्छा सिस्टम कौन सा होना चाहिए, computer को किस टाइप से क्या क्या क्वालिटी होनी चाहिए, तो उन चीज़ों की अगर हम बात करें तो देखते हैं हम सबसे पहले रैम की बात करते हैं, ठीक है।
रैम में देख लेते हैं हम कि रैम में क्या होता है। रैम जब हम कोई भी सिस्टम या कोई भी कंप्यूटर जब हम ख़रीदते हैं तो हम सबसे पहले क्या देखते हैं, रैम देखते हैं, ठीक है। तो रैम चार जी बी की भी होती है और आठ जी बी की भी होती है। तो अब आप जान सकते हैं, समझ सकते हैं कि रैम जितनी ज़्यादा होगी उतनी अच्छी आपकी सिस्टम की स्पीड होगी, वर्किंग स्पीड उतनी ही अच्छी होगी, ठीक है। तो ये आप फोर जी बी भी ले सकते हैं, एट जी बी भी ले सकते हैं, दोनों आपके लिए बेटर रहेगी। इसके बाद हम सी पी यू या प्रोसेसर की बात करें तो ये कोर I three होता है, कोर आई फाइव होता है और राइजन फाइव जो हैं, ये जो इसमें मैंने आपको सी पी यू या प्रोसेसर के नाम बता रहे हैं, ये आपके कोर वाले हैं दो और एक आपका राइजन वाला है, ठीक है। तो ये जो मैंने आपको बताया है ये मिनिमम अच्छी क्वालिटी होती है इनकी, ठीक है। इससे हाई भी होते हैं, लेकिन आप अपने बजट के हिसाब से कम से कम आपको कोर I three या राइजन फाइव तो लेना ही चाहिए। ये मिनिमम आपको बताई जा रही है क्वालिटी, ठीक है। इसके बाद तीसरी हम हार्ड डिस्क की बात कर लेते हैं, हार्ड डिस्क डिवाइस की। तो हार्ड डिस्क डिवाइस की बात करें तो हार्ड डिस्क आपकी पाँच सौ जी बी की भी होती है, वन टी बी की भी होती है। और हार्ड डिस्क के साथ आज कल आपको जो सिस्टम होगा, आप लैपटॉप या या कंप्यूटर अगर हम देखें सिस्टम की बात करें तो हार्ड डिस्क के साथ साथ एस एस डी भी आने लगी है। एस एस डी का मतलब एक एक अलग से एक डिवाइस है जो हमें सेकेंडरी मेमोरी की, की सुविधा प्रोवाइड कराती है, एक्स्ट्रा मेमोरी प्रोवाइड कराती है, ठीक है। एस एस डी ये हमें दो सौ छप्पन जी बी की भी मिलती है, पाँच सौ बारह जी बी की भी मिलती है। तो कम से कम हमें दो सौ छप्पन जी बी की तो लेनी चाहिए। इसके बाद हम ब्रांड की बात कर लेते हैं। तो जब कोई भी हम सिस्टम लेते हैं या कोई भी हम लैपटॉप ख़रीदते हैं तो हमें सबसे पहला देखना चाहिए कि वो ब्रांडेड है या नहीं। मतलब हमें एच पी या डेल या लेनोवो इन कंपनी के ही, इन ब्रांडेड ब्रांड की ही हमें सिस्टम ख़रीदनी चाहिए, क्योंकि ये वो ब्रांड हैं जो अच्छी फैसिलिटी देते हैं, अच्छी सर्विस देते हैं, ठीक है। तो हमें ये ध्यान रखना होगा। इसके बाद अगर हम एक एवरेज प्राइस की बात करें कि कौन सा सिस्टम कितनी फैसिलिटी में कितनी प्राइस का आएगा, तो हम बात करें अगर हम आठ जी बी आठ G B RAM, core i three processor और वन टी बी की अगर हम हार्ड डिस्क लेते हैं तो हमें सिस्टम या कंप्यूटर या बात करें हम लैपटॉप की बात करें तो अगर हम आठ जी बी की रैम लेते हैं, कोर I three का प्रोसेसर या सी पी यू लेते हैं और वन टी बी की अगर हम हार्ड डिस्क लेते हैं तो हमें चालीस हज़ार का पड़ेगा, ठीक है, चालीस हज़ार के आसपास का हमें पड़ेगा। इसके बाद अगर हम रैम बढ़ा देते हैं, प्रोसेसर की क्वालिटी बढ़ा देते हैं, और हार्ड डिस्क बढ़ा देते हैं और साथ में एस एस डी भी ले लेते हैं, ठीक है। अगर हम क्या करें, सोलह जी बी का हम सोलह जी बी की रैम ले लें, कोर आई फाइव प्रोसेसर ले लें, वन टी बी की हार्ड डिस्क ले लें और एक सौ बीस जी बी की एस एस डी डलवा दें, तो हमें सत्तर हज़ार रुपये पहुंच जाएगा, ठीक है। सत्तर हज़ार रुपये बजट आपका पहुंच जाएगा। तो ये हमारा जो मैंने आपको बताया सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन है कि सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है और कितना होना चाहिए एक अच्छे सिस्टम में, ठीक है। तो इसके बाद हम बात करते हैं मॉनिटर की। यह सातवें नंबर का हमारा हार्डवेयर डिवाइस है। इसके पहले मैं छः आपको हार्डवेयर डिवाइस पढ़ा चुका हूं, तो अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी जाएगी, आप पूरी प्लेलिस्ट देख लीजिए, एक एक करके सभी वीडियो आप देख सकते हैं, ठीक है। और सबसे पहली बात, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि जो भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। देखिए, मेरे इस चैनल पर आपको स्टडी से रिलेटेड सभी वीडियोज़ प्रोवाइड कराए जाते हैं, जो भी आपके एग्जाम्स होते हैं एग्जाम्स की प्रिपरेशन कराई जाती है, और साथ ही साथ आपके नाइन्थ टू ट्वेल्थ मतलब नौवीं क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के त्रैमासिक, अर्धवार्षिक और वार्षिक, साथ ही साथ प्री बोर्ड, इन सभी परीक्षाओं के पेपर आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड कराए जाते हैं और क्वेश्चन पेपर सॉल्यूशन प्रोवाइड कराया जाता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर दें और अपने जो भी छोटे भाई लोग हैं जो इलेवेंथ ट्वेल्थ में हैं, नाइन्थ टेंथ में हैं, उनको ज़रूर इस चैनल के बारे में बताएं, ठीक है, उनको बहुत ज़्यादा लाभ हो सकता है। तो नेक्स्ट जो हमारा हार्डवेयर डिवाइस है वो है मॉनिटर। तो मॉनिटर में अब बात करते हैं हम, तो मॉनिटर देखिए, मॉनिटर को हम V D U भी बोलते हैं। मतलब जो मॉनिटर होता है वो कैसी कैसा होता है, Visual Display Unit है। मतलब V D U मतलब Visual Display Unit. Monitor कैसा होता है, Visual Display Unit होता है, ठीक है। ये V D U है, मतलब V D U का फुल फॉर्म क्या है, Visual Display Unit. अब जो मॉनिटर है वो एक Output device है। मॉनिटर क्या है, एक Output device है जो हमें soft copy आउटपुट प्रोवाइड कराता है। ये दो पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट है। मॉनिटर एक Output device है जो हमें soft copy आउटपुट प्रोवाइड कराता है। अगर हम इसके टाइप्स की बात करें तो मॉनिटर के चार टाइप हैं, C R T, L C D, L E D, T F T. C R T का फुल फॉर्म होता है cathode ray tube, L C D का फुल फॉर्म होता है liquid crystal display, L E D का फुल फॉर्म होता है लाइट एमिटिंग डायोड और टी एफ टी का फुल फॉर्म होता है थिन फिल्म ट्रांजिस्टर। तो ये फोर टाइप होते हैं आपके मॉनिटर के।
इसके बाद हम पोर्ट की बात करें, पोर्ट की हम बात करें तो पोर्ट की पोर्ट में हम वी जी ए जो होता है, ये पोर्ट होता है मॉनिटर का। V G U का फुल फॉर्म होता है वीडियो ग्राफिक्स एडेप्टर या एरे भी बोल सकते हैं, वीडियो ग्राफिक्स एडॉप्टर या एरे भी बोल सकते हैं, ठीक है। मॉनिटर की साइज़ की बात करें तो ये आपको पंद्रह इंच का भी आता है, सत्रह इंच का भी आता है, उन्नीस इंच का भी आता है और इक्कीस इंच का भी आता है। मॉनिटर साइज़ को मेजर कैसे करते हैं तो डायगोनली नापते हैं। इसको हम मेजर कैसे करते हैं, कैसे मापते हैं, इसको हम डायगोनली मापते हैं, ठीक है, मतलब विकर्णीय तरीके से मापते हैं। ना ना तो हम इसको हॉरिजॉन्टली नापते हैं और ना ही हम इसको वर्टिकली मापते हैं। हम इसको कैसे मापते हैं, डायगोनली, मतलब विकर्णीय, ठीक है। इस ये हमारी कुछ मॉनिटर से रिलेटेड information हो गई, आपको पसंद आई होगी। इसके बाद हम एक और सॉफ्टवेयर इसी वीडियो में ख़त्म कर देते हैं, वो है हमारा प्रिंटर। सॉरी, ये सॉफ्टवेयर नहीं है, हार्डवेयर डिवाइस है। तो ये जो प्रिंटर है ये आठवें नंबर की हमारी हार्डवेयर डिवाइस है। मॉनिटर के बाद हम प्रिंटर की बात भी इसी वीडियो में कर लेते हैं। तो प्रिंटर की बात करें, ठीक है, प्रिंटर में देख लें आप, प्रिंटर क्या है। प्रिंटर भी एक Output device है, ये हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रोवाइड कराता है। अब ये प्रिंटर को इसी वीडियो में बताने का मेरा मकसद ये था कि आप इसके इसको कंपेयर कर सकें, ठीक है, कि दोनों तो हार्डवेयर डिवाइस तो है दोनों, लेकिन वो soft copy आउटपुट प्रोवाइड करा रहा है और printer hard copy output provide करा रहा है, ठीक है। तो ये क्या है, एक Output device है, ये हार्ड कॉपी आउटपुट प्रोवाइड कराता है। इसके बाद हम प्रिंटर की टाइप की बात करें तो प्रिंटर की टाइप्स की बात करें तो एक होता है हमारा इम्पैक्ट, दूसरा होता है नॉन इम्पैक्ट। तो इम्पैक्ट इम्पैक्ट का मतलब होता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, मतलब जो इम्पैक्ट प्रिंटर जो होता है वो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर भी कहलाता है। और जो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होता है उसको हम लेजर प्रिंटर या इंकजेट पाउडर मतलब उसमें यूज होता है। लेजर प्रिंट नॉन इम्पैक्ट में आपकी लेजर प्रिंटर आता है जो जिसमें ड्राई जो पाउडर ड्राई पाउडर जो यूज होता है, जो लेजर प्रिंटर होता है उसमें ड्राई पाउडर यूज होता है जिसको हम टोनर कहते हैं, टोनर नाम का ड्राई पाउडर यूज होता है। और दूसरा inkjet powder, inkjet powder भी डलता है इसमें, वो जो सी एम जिसमें जो इंकजेट जो प्रिंटर होता है, सॉरी पाउडर नहीं है, इंकजेट प्रिंटर है, ठीक है। लेजर प्रिंटर ये पहला मैंने जो आपको यहाँ पर टाइप ध्यान से देख लें, प्रिंटर के जो टाइप्स हैं वो दो हैं, इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट। इम्पैक्ट को डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर भी बोलते हैं और नॉन इम्पैक्ट में दो प्रकार के प्रिंटर आते हैं, लेजर प्रिंटर और इंकजेट प्रिंटर। लेजर प्रिंटर में ड्राई पाउडर यूज होता है जिसको हम टोनर बोलते हैं, ठीक है, ध्यान रखें, जिसको हम क्या बोलते हैं, टोनर बोलते हैं। इसके बाद दूसरा है inkjet printer, inkjet printer inkjet printer यहाँ पाउडर की जगह प्रिंटर लिखना है, ठीक है। इंकजेट प्रिंटर, इसमें हम इंक का जो यूज करते हैं और यूज जो इंक का जो यूज होता है उसमें चार कलर होते हैं, S C sorry C M Y K, C से सियान, एम से मैग्ने मैगिन मैजेंटा मैगेंटा, ठीक है, सी से सियान, एम से मैगेंटा, वाई से येलो और के से काला मतलब ब्लैक, ठीक है। तो ये हमारी क्या है इंकजेट प्रिंटर में ये यूज होती हैं कलर। इसके बाद हम इम्पैक्ट की बात कर लेते हैं, इम्पैक्ट के बारे में। तो इम्पैक्ट में आपको इम्पैक्ट के जो प्रिंटर होता है उसकी क्वालिटी क्या होती है, उसकी विशेषताएं क्या होती हैं, थोड़ा आप देख लें। तो इम्पैक्ट जो प्रिंटर होता है उसमें साउंड हाई होता है, वर्किंग जब हम वर्क करते हैं प्रिंटर में तो साउंड हाई होता है, क्वालिटी लो होती है, स्पीड लो होती है, कंटिन्यूस पेपर होता है, बैंक, रेलवेज और इलेक्ट्रिसिटी में ये यूज होता है। तो आपने देखा होगा कि जो बैंक वगैरह में जो वो एंट्री मशीन होती है, आपको याद होगा, रेलवे में जब हम टिकट बनाने जाते हैं रेलवे काउंटर पर, तो वो एक जो आप प्रिंटर रखे रहते हैं उसमें बड़े बड़े की लगे होते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है, उसमें साउंड बहुत हाई होता है, आपने देखा होगा। और लेकिन उसकी जो क्वालिटी होती है वो बिल्कुल लो होती है, ठीक है, और स्पीड भी बिल्कुल लो होती है, और पेपर उसमें कंटिन्यूस पेपर डला रहता है, उसमें एक के बाद एक मतलब रेगुलर पेपर आता जाता है, उसको जो टिकट बनाता है या बिल बनाता है तो उसको काटता है फिर वो, है ना, उसको मतलब तोड़ता है, उसको पेपर को काट देता है वो। जैसे एक टिकट बन गई तो पेपर को काट देगा, दूसरी टिकट बन गई पेपर को काट देगा, ठीक है। तो कंटिन्यूस पेपर आता है, स्पीड लो होती है, क्वालिटी लो होती है और साउंड हाई होता है। ये इम्पैक्ट प्रिंटर है, आपने बैंक, रेलवे और इलेक्ट्रिसिटी ऑफिस में आपने देखा होगा। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर की बात करें तो इसका साउंड लो होता है, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर का साउंड लो होता है, क्वालिटी हाई होती है, स्पीड फास्ट होती है, पेपर सीट डलती है इसमें, इसमें कंटिन्यूस पेपर नहीं डलता बल्कि पेपर सीट डलती है। जैसे जैसे कि कैफ़े वगैरह में जो यूज़ होते हैं, अब तो ऑफिसेज में भी यूज़ होने लगे हैं ना, ऑफिस में भी यूज़ होते हैं, आ, हम देख घर पे भी हम यूज कर लेते हैं उस प्रिंटर का, है ना, जो कैफ़े वगैरह चलाते हैं वो भी यूज करते हैं। तो इनका हम यूज होम में, घर पे भी कर सकते हैं और ऑफिस में भी करते हैं, ठीक है। ये क्या होता है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो ये प्रिंटर के टाइप हो गए, और इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट, और इन दोनों की दोनों प्रिंटर की आपकी विशेषताएं हुई, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं, अगर हम बात करें इसकी क्वालिटी मेजर की, तो प्रिंटर की जो क्वालिटी मेजर होती है, प्रिंटर की क्वालिटी जो मेजर हो करते हैं वो हम करते हैं डी पी आई में, मतलब डॉट्स पर इंच में। एक इंच में कितने डॉट हैं उसकी काउंटिंग करके हम प्रिंटर की क्वालिटी मेजर करते हैं, D P I dot per inch. Company की बात करें तो एच पी कंपनी प्रिंटर बनाती है, कैनन कंपनी प्रिंटर बनाती है और एप्सन कंपनी प्रिंटर बनाती है। तो ये जानकारी हुई आपकी प्रिंटर की। तो आज की वीडियो में हमने सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन के बारे में जाना, मॉनिटर के बारे में जाना और प्रिंटर के बारे में जाना। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। Thank you.